नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे gynecomastia के बारे में, जिसमें कि मेल ब्रेस्ट का जो टिश्यू है उसका साइज़ बढ़ जाता है और एक कॉस्मेटिक कंसर्न बन जाता है पेशेंट के लिए। बहुत कॉमनली ऐसे पेशेंट्स हमारे पास आते हैं। हम वेट लॉस का काम करते हैं तो इसी रिलेशन में बहुत सारे पेशेंट्स हमें क्रॉस होते हैं जो gynecomastia से परेशान हैं और ये वीडियो ऐसे ही पेशेंट्स के लिए है। gynecomastia का मतलब है कि जो मेल ब्रेस्ट साइज़ है वो नॉर्मल से बड़ा हो गया है। ये तीन कंडीशंस में कॉमनली देखा जाता है। एक न्यूनेट बेबीज, जैसे कि मेल्स का बर्थ होता है, उस कंडीशन में जब फीमेल उनकी जो मदर हैं उनके ईस्ट्रोजन हार्मोन्स का ज़्यादा होने की वजह से वो हार्मोन्स बच्चे के अंदर आ जाते हैं और पहले कुछ हफ्तों में मेल्स का ब्रेस्ट टिश्यू बड़ा दिख सकता है, लेकिन यूजुअली ये अपने आप सबसाइड हो जाता है। सेकेंड कंडीशन में ड्यूरिंग प्यूबर्टी मेल्स के हार्मोन के इम्बैलेंस की वजह से कुछ बच्चों में ब्रेस्ट का साइज़ बड़ा हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर केसेस में ये छः महीने से लेकर दो साल तक अपने आप ही कम हो जाता है। लेकिन उसके बाद भी अगर ये परसिस्ट करता है देन आपको इसकी सर्जरी करवाने की ज़रूरत पड़ सकती है। थर्ड कंडीशन में लेट एज में, यानी 50 ईयर्स से लेके 80 ईयर्स के बीच में मेल्स में भी ये कंडीशन देखी जाती है। इसके कारण क्या-क्या हो सकते हैं? वेल, बच्चों में और प्यूबर्टी में इसका कारण ढूंढना लगभग नामुमकिन रहता है, लेकिन एडल्ट्स में अगर कोई बहुत ज़्यादा अल्कोहल इंटेक करता है या कोई और ड्रग्स का शिकार है या स्टीरॉइड्स ले रहे हैं तो इन कंडीशंस में कॉमनली gynecomastia देखा जा सकता है। इसके अलावा कुछ क्रॉनिक मेडिसिन्स हैं जिनसे भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। सो अगर आप कोई ऐसी दवाई ले रहे हैं जो बहुत देर से ले रहे हैं और ये प्रॉब्लम देखने को आ रही है तो आप डॉक्टर से सलाह कर सकते हैं कि gynecomastia किसी मेडिसिन के साइड इफेक्ट से तो नहीं हो रहा। बात करेंगे कि इसे मैनेज कैसे करते हैं। जब आप अपने डॉक्टर से मिलेंगे वो आपको एग्जामिन करेंगे, आपकी डिटेल हिस्ट्री लेंगे, ढूंढने की कोशिश करेंगे कि कोई और कारण तो नहीं जिससे ये प्रॉब्लम आ रही है। ये सब होने के बाद कुछ रूटीन टेस्ट किए जाते हैं। इसमें कोई खास दवाई काम नहीं आती, सो सर्जिकल मैनेजमेंट ही इसका मेन मैनेजमेंट है। सर्जरी में आजकल एक सिंपल से छोटे से होल से लाइपोसक्शन से ही ये ज़्यादातर फैट निकाल दी जाती है, लेकिन अगर बहुत बड़ा ग्लैंड है देन उसमें एक छोटा सा कट लगाकर पेरी एरियोलर इंसिजन से ही इस ग्लैंड को रिमूव कर सकते हैं और जो साइड की फैट है उसको हम लाइपोसक्शन से रिमूव कर सकते हैं। gynecomastia की बहुत सारी स्टेजेस हो सकती हैं, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं। तो इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि आपकी कौन सी स्टेज ऑफ gynecomastia है। इसकी आफ्टर केयर में एक कंप्रेशन बैंडेज लगाया जाएगा जो आपके इस एरिया पे दबाव बना के रखेगा, ताकि जो स्किन के और पीछे जो चेस्ट वॉल है उसके बीच में जो खाली जगह रह गई है वो उस पर कंप्रेशन रहे और वो अच्छे से चिपक जाए और इस एरिया का एक अच्छा सा शेप बनकर सामने आए। कंप्रेशन बैंडेज डेढ़ महीने से लेके तीन महीने तक हम लोग एडवाइस करते हैं ताकि जो शेप है वो प्रॉपर हो जाए। आप अपना रूटीन काम सभी कर सकते हैं, लेकिन इस एरिया के जो मसल्स हैं उनकी एक्सरसाइज को अवॉइड करना है ताकि इसकी हीलिंग में कोई हिंड्रेंस ना हो, इसमें कोई पानी ना एक्यूमुलेट हो और आपको एक अच्छा सा रिजल्ट मिले। सो वी होप कि अगर आप या आपके अराउंड कोई इस बीमारी से शिकार है तो आप अपने डॉक्टर से मिलके बहुत जल्दी इसका इलाज करा पाएंगे और अपनी नॉर्मल लाइफ में अच्छे कॉन्फिडेंस के साथ दोबारा वापस आ पाएंगे। If you like our videos, kindly like, share and subscribe. It will be very helpful for us. Thank you.